हेलो एवरीवन, आज है 23 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Bank of Maharashtra के बारे में। देखो शानदार तेजी है और सिर्फ Bank of Maharashtra में नहीं, जो पीएसयूज बैंक है ना उसमें कुछ अलग ही रौनक देखने को मिल रही है। स्पेसिफिकली जो छोटी सरकारी बैंक है, तो छोटी सरकारी बैंक है भैया, परफॉर्मेंस शानदार रहा है। Mid cap small cap bank भैया धमाका कर रहे हैं और Bank of Maharashtra भी पिछले कुछ दिनों से बेहतरीन तेज़ी दिखा रहा है। आज भी साढ़े तीन परसेंट की तेज़ी है, मिड कैप बैंक है ये। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन रही है। यहाँ पर बातचीत करेंगे कि जब इतनी बड़ी तेज़ी ऑलरेडी दिखा चुका है ये, तो मौका बन रहा है कि नहीं, कहाँ तक पोटेंशियल है, क्या आउटलुक इसका हो सकता है, सस्ता भी है कि नहीं अभी इस रेंज के आसपास। देखिए वीडियो को शुरू करें उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो आज तेज़ी थी, चार परसेंट की रफ्तार कह सकते हो कि Bank of Maharashtra ने दिखाई है और खुलते ही तेज़ी आई यहाँ पर, खुलते ही तेज़ी आई और वो भी गिरावट नहीं आई पूरे दिन में। और सिर्फ Bank of Maharashtra ही नहीं, आज भैया जो छोटी सरकारी बैंक जैसे कि यूको बैंक साढ़े सात परसेंट की रफ्तार दिखाई, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया चार परसेंट की तेज़ी दिखाई। तो जो छोटी बैंक है ना उसने बड़ा परफॉर्मेंस आज दिखाया है। Bank of Maharashtra पिछले एक महीने में अठारह परसेंट की तेज़ी दिखा चुका है। देखो इससे पहले भी तेज़ी आई थी लेकिन तैंतीस की रेंज में ये रहा, फिर दोबारा फटा, फिर दोबारा ये थर्टी सेवन थर्टी एट की रेंज में रहा, आज फिर से अटेम्प्ट कर रहा है और वा, वापस ये चालीस से पचास रुपए की ट्रेजेक्ट्री में जाने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पर पिछले एक साल में देखो तो पैसा डबल से भी ज़्यादा बना कर दिया, एक सौ तीस परसेंट का ग्रोथ है। ग्राफ काफ़ी इंटरेस्टिंग है, सत्रह अठारह रुपये का शेयर था, बड़ी रफ्तार बनी थी, पैंतीस पे गया, वापस गिर के नीचे आया, तेईस रुपये पर था, वापस तेज़ी दिखाई, इकतीस पे गया, वापस थोड़ा सा करेक्शन दिखाया, सत्ताईस पे आया, वापस दोबारा तेज़ी पकड़ी। तो शानदार तेज़ी है। और अभी भी जो इसका आप एक साल का आउटलुक अगर यहाँ से लेके चलते हो तो ऊपर जाने के चांसेस ज़्यादा है, नीचे आने के कम है। हालांकि बीच बीच में इस तरीके से आपको थोड़ी बहुत प्रॉफिट टेकिंग देखने को मिलेगी, लेकिन लॉन्ग टर्म का आउटलुक मेरे हिसाब से यहाँ पर ख़राब मुझे अभी के लिए तो नहीं लग रहा है बैंक। हालांकि अगर आप मैक्सिमम ग्राफ देखोगे तो इसका ग्राफ काफ़ी इंटरेस्टिंग है, एक तेज़ी आई गिरावट आई, तेज़ी आई गिरावट आई, लेकिन देखो अभी ना अच्छी बात यह है कि जो पीएसयूज को लेके जो इन्वेस्टर्स का नज़रिया है वो बदल रहा है, चाहे वो इंस्टीट्यूशंस हो चाहे वो रिटेल इन्वेस्टर्स हो। अब उनको पता चल रहा है कि भैया जो डिस्काउंटेड प्राइस पे अवेलेबल अगर आप देखो तो पीएसयूज है और उसमें कोई गलत चीज़ नहीं है, सही है ये। अगर हम Bank of Maharashtra की बात करें तो ऑलरेडी एक सौ तीस परसेंट की तेज़ी इसने दिखाई है पिछले एक साल में, लेकिन अभी भी इसका जो पी रेशियो है ना वो एट पॉइंट नाइन्टी का है, जो कि एवरेज इंडस्ट्री से कम है, मतलब सस्ते वैल्यूएशन के ऊपर अभी भी है ये। मिड कैप ये बैंक है ये, इसका मार्केट कैप सत्ताईस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का है और यहाँ पर पी रेशियो देखें तो अभी भी कम है इसका, मतलब वैल्यूएशन देखा जाए तो अभी भी सस्ता है, कोई महंगा नहीं है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इनका डिविडेंड पे आउट जो है वो अच्छा है।
पिछले साल 50 पैसे का पे किया था, इस बार एक रुपये तीस पैसे, इससे पहले इन्होंने पे नहीं किया था। तो देखा जाए तो अच्छी बात यह है कि बैंक ने जिस तरीके से प्रॉफिट कमाना शुरू किया, तो प्रॉफिट कमाने के साथ साथ अब इन्होंने बड़े डिविडेंड्स भी पे आउट करना शुरू किए हैं। अब इस तरीके से भी सोच सकते हैं कि Bank of Maharashtra जो कि अभी कुछ टाइम मतलब पिछले साल सत्रह अठारह रुपये का शेयर था, अगर वो शेयर आपको डेढ़ रुपये का डिविडेंड पे कर रहा है, ऑलमोस्ट डेढ़ रुपये का डिविडेंड पे कर रहा है, मतलब आपको सिर्फ डिविडेंड से ही यहाँ पर सात या आठ परसेंट का रिटर्न मिल गया। तो यहाँ पर देखो सस्ते वैल्यूएशन के ऊपर बाय करने के मौके डेफिनेटली अच्छे रहते हैं। और मान लीजिए कि आज ये शेयर आपको मिल रहा है पैंतीस चालीस रुपये के करीब मिल रहा है, अगर साल डेढ़ साल बाद अगर ये आपको साठ रुपये पर नज़र आ गया तो ये जो डिविडेंड आपको डेढ़ रुपये का था वो हो सकता है कि ढाई तीन रुपये का भी हो जाए, क्योंकि वो तभी जाएगा साठ सत्तर पर जब इनके प्रॉफिट ज़्यादा आपको नज़र आएंगे, जब इनके रेवेन्यू ज़्यादा नज़र आएंगे। यहाँ पर अगर हम नंबर वाइज देखें तो भैया बढ़ रहे हैं इनके रेवेन्यू, तीन हज़ार सात सौ पचहत्तर करोड़ से चार हज़ार तीन सौ सत्रह करोड़, फिर चार हज़ार सात सौ सत्तर करोड़, फिर पाँच हज़ार तीन सौ सत्तर करोड़, फिर पाँच हज़ार चार सौ सत्रह करोड़। तो ये बेहतरीन तरीके से ग्रो हो रहा है। और सबसे अच्छी बात है प्रॉफिट्स, इनके प्रॉफिट्स भी ग्रो हो रहे हैं और ये अच्छी बात है। साढ़े चार सौ करोड़ से भैया आठ सौ अस्सी करोड़ के क्वार्टरली प्रॉफिट पर आ चुके हैं ये। तो देखा जाए तो इंक्रीज है, इंप्रूवमेंट है और ये एक अच्छी बात है यहाँ पर। और अगर हम बात करें यहाँ पर शेयर होल्डिंग को लेकर तो देखिए प्रमोटर के पास अभी भी 86.46% की होल्डिंग है। हालांकि प्रमोटर ने हाल फिलहाल में अपनी होल्डिंग थोड़ी सी कम करी है, पहले 90.97% थी। प्रमोटर यहाँ पर कौन है? गवर्नमेंट है, सरकारी बैंक है ये, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। और देखो सरकारी बैंक में जिस तरीके से तेज़ी आ रही है, गवर्नमेंट चाहती है कि और तेज़ी आए ताकि फ्यूचर में अपने कुछ और शेयर्स को ऑफलोड कर पाए, पचहत्तर परसेंट पर अपनी होल्डिंग लेकर जाए, और तभी गवर्नमेंट बेचेगी जब और अच्छा प्राइस उनको मिलेगा फ्यूचर में। जहाँ तक अगर हम पब्लिक की बात करें तो सिक्स पॉइंट फोर्टी थ्री परसेंट की होल्डिंग पब्लिक के पास है। एफ आईज यहाँ पर काफ़ी बड़ी शॉपिंग करे हैं, ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी सिक्स परसेंट से एफ I zero point sixty eight पर, मतलब बड़ी क्वांटिटी में जो जून क्वार्टर में शॉपिंग अगर किसी ने करी है तो वो एफ आईज है। इसके अलावा इंश्योरेंस वाले भी हैं। इंश्योरेंस कंपनी के पास थ्री पॉइंट ज़ीरो एट परसेंट की होल्डिंग थी, वो बढ़ के फाइव पॉइंट फोर्टी फाइव पर आ चुकी है। तो बहुत बड़ी शॉपिंग यहाँ पर कह सकते हैं कि ये जो गवर्नमेंट अपनी होल्डिंग ऑफलोड करी उसमें इंश्योरेंस वालों ने खरीदा, पब्लिक ने भी खरीदा, एफ आईज ने भी खरीदा और म्यूचुअल फंड्स ने भी खरीदा। ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी थ्री परसेंट से ज़ीरो पॉइंट थर्टी एट पर आई है। तो देखा जाए तो भैया हर किसी ने शॉपिंग करी है। गवर्नमेंट ने यहाँ पर अपनी कुछ क्वांटिटी ऑफलोड करी, लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ पब्लिक नहीं खरीदा है, बड़ी क्वांटिटी म्यूचुअल फंड्स, बड़ी क्वांटिटी में इंश्योरेंस कंपनी में एक्चुअली खरीदारी हुई है, एफ आईज ने भी यहाँ पर खरीदारी करी हुई है। देखिए Bank of Maharashtra फंडामेंटल तौर पे अगर हम बात करें तो सस्ते वैल्यूएशन के ऊपर अवेलेबल है, पीई इसका उतना महंगा नहीं है। इसके कंपनी सॉरी बैंक की अगर हम देखें तो रेवेन्यू प्रॉफिट में लगातार इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिला, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी अच्छी बात है। और इनकी बात करी जाए तो मैं यही उम्मीद करूंगा कि आने वाले कुछ क्वार्टर्स जो है उनका परफॉर्मेंस जो है वो इसी तरीके से बरकरार रहे, इंक्रीज़ होता हुआ नज़र आए, ताकि शेयर प्राइस में भी हमें उस तरीके का जंप जो है वो देखने को मिलता रहे। मेरे हिसाब से अगर मैं Bank of Maharashtra की बात करूं तो जो चार्ट पैटर्न है वो काफ़ी अच्छी तरीके से फॉर्म होता नज़र आ रहा है। देखो पहले वाली सिचुएशन नहीं रही, क्योंकि देखो पहले क्या होता था कि बहुत बड़ी तेज़ी के बाद गिरते थे सरकारी शेयर, क्योंकि ये था कि भैया सरकारी कंपनियां उतनी अच्छे परफॉर्म नहीं करती, वो एक माइंडसेट था। लेकिन अब धीरे धीरे ना वो चेंज हो रहा है और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आगे और चेंज होता नज़र आए और सरकारी कंपनियों में भी अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिले। और ख़ास करके अगर आप देखो तो पी एस यूज़ में ना अभी हाल फिलहाल में जब मोदी जी ने पार्लियामेंट में कहा था कि जो भी इन्वेस्टर्स है वो सरकारी कंपनियों के ऊपर इन्वेस्ट करना शुरू करो, हालांकि उसका भी थोड़ा बहुत इम्पैक्ट नज़र आ ज़रूर रहा है। और देखो यार इनकी हेल्थ इंप्रूव हो रही है, ये हम कह सकते हैं, खास करके बैंक की हेल्थ इंप्रूव हो रही है। एनपीए अगर आप देखो तो सरकारी बैंक के एनपीए में लगातार इंप्रूवमेंट नज़र आया है। Bank of Maharashtra के जो एनपीए है वहाँ पर भी सुधार देखने को मिला है। और पहली चीज़ तो मैं ये कहूँ कि अगर है तो रखे रहो, ठीक है, प्रॉफिट बुक करने की ज़रूरत मेरे हिसाब से नहीं है, क्योंकि देखो यार तेज़ी के बाद ना करेक्शन डेफिनेटली एक्सपेक्टेड है। ऐसा नहीं कि यहाँ से ये गिरेगा ही नहीं, हो सकता है कि यहाँ से ये 40-45 पे जाएगा, वापस गिरावट दिखाता हुआ वापस 40 के नीचे भी आ जाएगा, लेकिन फिर से ये अटेम्प्ट करेगा, तेज़ी दिखाएगा। और डेफिनेटली अगर आने वाले आपका अगर एक डेढ़ साल का होराइजन है तो 50-55 के करीब जाता नज़र आ सकता है ये, लेकिन उस बीच थोड़े बहुत झटके लगेंगे। तो मैं यही कहूँगा कि झटके तो लगेंगे लेकिन उससे डरने की ज़रूरत नहीं है। लॉन्ग टर्म का आउटलुक पॉजिटिव लग रहा है मेरे हिसाब से और सरकारी बैंक अच्छा परफॉर्म कर भी रही है। तो ये तो हुई Bank of Maharashtra की बात। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि मैं यूको बैंक, जो कि आज अच्छी तेज़ी दिखाई, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने भी अच्छी तेज़ी दिखाई, अगर आप चाहते हैं कि मैं इन दोनों के ऊपर भी एक डिटेल वीडियो बनाऊं तो कमेंट में जिस किसी बैंक के ऊपर आप वीडियो चाहते हो उसका नाम लिखिए। अगर ज़्यादा कमेंट आएगी तो डेफिनेटली अगले वीडियो में उसके बारे में हम बातचीत ज़रूर करेंगे। इसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स है, जिनमें से एक क्या है कि जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर है उनका quarter on quarter updated portfolio आप देख सकते हो, मतलब क्या खरीद रहे हैं क्या बेच रहे हैं, क्योंकि यही वो इन्वेस्टर्स हैं जो भैया शेयर बाजार में बड़े-बड़े गेम खेलते हैं। तो नज़र होनी चाहिए इनके पोर्टफोलियो के ऊपर भी, और इसको एक्सेस करने के लिए, पोर्टल को एक्सेस करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है और Coupon Code का यूज़ करना भूलिएगा नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Bank of Maharashtra के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.